हेलो डियर, आज हम लोग करेंगे खान सर के द्वारा लिखे गए बुक से केमिस्ट्री का क्वेश्चन जो कि परमाणु संरचना टॉपिक से है। यह पार्ट 3 है परमाणु संरचना टॉपिक का। आपको बता दें यह बुक जो है, इस बुक में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिया गया है। टोटल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, यानी कि रेलवे के अलग अलग एग्जामों में पिछले सालों में पूछा जा चुका यह क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, SO2 के 0.6 मोल में सल्फर के कितने परमाणु मौजूद है यानी उपस्थित है। ऑप्शन है 4.13 गुने 10 के पावर 22 परमाणु, 3.613 गुने 10 के पावर 22 परमाणु, 4.613 गुने 10 के पावर 22 परमाणु, 2.409 गुने 10 के पावर 22 परमाणु। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 3.613 गुने 10 के पावर 22 परमाणु। अगला क्वेश्चन है, हीलियम के 54 ग्राम में कितने मोल मौजूद है? ऑप्शन है 13.5 मोल, 10 मोल, 12 मोल, 25 मोल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 13.5 मोल। अगला क्वेश्चन है, KCl के 0.5 मोल में कितने अणु मौजूद यानी उपस्थित है? ऑप्शन है 3.01 गुने 10 के पावर 23, 3.01 गुने 10 के पावर 22, 3.01 गुने 10 के पावर 24, 3.01 गुने 10 के पावर 21। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, CO2 के 10 मोल्स का द्रव्यमान कितना होता है? ऑप्शन है 280, 480, 44, 220। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 440। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका वजन सबसे ज़्यादा है? ऑप्शन है H2 के 10 के पावर 23 मोल का, H2O के 1 मोल का, N2 के 1 मोल का, O2 के 1 मोल का। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है, एवोगाड्रो की संख्या Na बराबर 6.02 गुने 1023 मोल है, तो किसी त्रिपरमाणु गैस के 0.1 मोल में परमाणु की संख्या क्या है? ऑप्शन है 6.02 गुने 10 के पावर 22, 1.806 गुने 10 के पावर 23, 1.806 गुणे 10 के पावर 22, 3.6 गुणे 10 के पावर 23। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है CH4 के 0.1 मोल का द्रव्यमान कितना है? ऑप्शन है 1 ग्राम, 16 ग्राम, 1.6 ग्राम, 0.1 ग्राम। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 1.6 ग्राम। अगला क्वेश्चन है परमाणु कार्बन का परमाणु द्रव्यमान 12 है और हीलियम का परमाणु द्रव्यमान 4 है। बताइए कि प्रत्येक तत्व के एक मोल हेतु निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन है 1 मोल कार्बन में 1 मोल हीलियम के 3 गुना अधिक परमाणु होंगे। 1 मोल हीलियम में 1 मोल कार्बन के 3 गुना अधिक परमाणु होंगे। 1 मोल कार्बन में 1 मोल हीलियम में उपस्थित परमाणुओं की 1/3 संख्या होगी। 1 मोल कार्बन में 1 मोल हीलियम में उपस्थित परमाणुओं की संख्या के बराबर संख्या होगी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। पानी के 1 मोल में कितने अणु मौजूद है? ऑप्शन है 6.02 गुणे 10 के पावर 26, 6.02 गुणे 10 के पावर 23, 7.02 गुणे 10 के पावर 23, 8.02 गुणे 10 के पावर 22। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, सल्फर का परमाणु द्रव्यमान 32 U है। सल्फर की 16 ग्राम मात्रा में मोलों की संख्या कितनी है? ऑप्शन है सल्फर का 1 मोल, सल्फर का 0.5 मोल, सल्फर का 0.75 मोल, सल्फर का 0.25 मोल। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। ग्राम हीलियम में मोलों की संख्या क्या होगी? 60 ग्राम हीलियम में। ऑप्शन है 25 मोल, 10 मोल, 15 मोल, 12 मोल। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 15 मोल। अगला क्वेश्चन है 540 ग्राम ग्लूकोज में उपस्थित मोलों की संख्या कितनी है? 3, 1, 2, 4। सही आंसर ऑप्शन ए 3। He यानी हीलियम के 52 kg में डैश अणु उपस्थित होते हैं। 12, 13, 11, 14। सही answer option number B. Avogadro संख्या में Na का अर्थ है? ऑप्शन है परमाणु के नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या, किसी तत्व के 1 ग्राम परमाणु में परमाणुओं की संख्या, किसी परमाणु के नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या तथा न्यूट्रॉनों की संख्या का योग। 1 ग्राम सोडियम में प्रोटॉनों की संख्या या इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, एवोगाड्रो संख्या द्वारा निरूपित की जाती है। A N, N0, N0, A भी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी N0। अगला है, CO2 के 88 ग्राम में मौजूद अणुओं की संख्या है। ऑप्शन है 2, 4, 3, 1। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, 1 ग्राम हाइड्रोजन में कितने अणु होते हैं? ऑप्शन है 1.5 गुणे 10 के पावर 23, 6.02 गुणे 10 के पावर 23, 2.5 गुणे 10 के पावर 23, 3.01 गुणे 10 के पावर 23। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से किस तत्व के लिए प्रतीक में दो अक्षर शामिल होते हैं? कार्बन, आयोडीन, लोहा, फ्लोरीन। सही आंसर ऑप्शन सी लोहा। तो इसका जो संकेत होता है वो होता है Fe। इसमें दो अक्षर है, एक F है और एक E है। बाकी सभी के संकेत में एक ही अक्षर होते हैं। कार्बन का C होता है, आयोडीन का I और फ्लोरीन का F होता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने सुझाव दिया था कि तत्वों के प्रतीकों का निर्माण तत्व के नाम के एक या दो अक्षरों से किया जा सकता है? ऑप्शन है बर्जिलियस, डाल्टन, डेमोक्रिटस, लेवाइसियर। सही आंसर ऑप्शन ए बर्जिलियस। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस तत्व के प्रतीक में केवल एक अक्षर होता है? ऑप्शन है तांबा, इसका Cu होता है, कार्बन C होता है, क्लोरीन Cl होता है और कैल्शियम Ca होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, कार्बन, जिसमें एक ही अक्षर है। दिया गया प्रतीक डैश तत्व का प्रतिनिधित्व करता है। ऑप्शन है कार्बन, पारा, सोना, हाइड्रोजन। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हाइड्रोजन। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक प्रतीक का पहला अक्षर हमेशा डैश में लिखा जाता है। ऑप्शन है तिरछे अक्षर, बड़े अक्षर, छोटे अक्षर, मोटे अक्षर। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बड़े अक्षर। अगला क्वेश्चन है, विद्युत रूप से परमाणु क्या है?
ऑप्शन है उदासीन, पॉजिटिव रूप से आवेशित, नेगेटिव रूप से आवेशित, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उदासीन। अगला क्वेश्चन, किसी रेडियो सक्रिय वस्तु से उत्सर्जित अल्फा किरणें है। ऑप्शन है हाइड्रोजन नाभिक, ऋणात्मक रूप से आवेशित कण, हीलियम नाभिक, ड्यूट्रॉन। सही आंसर ऑप्शन सी। सहसंयोजी यौगिक का एक उदाहरण है। ऑप्शन है KCl, BaO, CCl3, CHCl3, CaCl2। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी CHCl3। अगला क्वेश्चन है, फेरिक ऑक्साइड में लोहे की संयोजकता है। ऑप्शन है +3, +2, -2, -3। सही आंसर ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कण अस्थायी है? ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन, कण, प्रोटॉन, न्यूट्रिनो। सही आंसर ऑप्शन डी न्यूट्रिनो। अगला क्वेश्चन, रासायनिक यौगिक की सबसे छोटी संभावी यूनिट है। परमाणु, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, अणु। सही आंसर ऑप्शन डी अणु। अगला क्वेश्चन, रासायनिक अभिक्रिया में निम्न प्रभावित होता है। ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, उपयुक्त सभी। सही आंसर ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉन। पानी आयनिक लवण का सुविधालायक है क्योंकि उसका क्वथनांक उच्च होता है, उसका द्विध्रुव आघूर्ण अधिक है, उसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक है, उसका कोई रंग नहीं है। सही आंसर ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, रोलर बियरिंग का स्नेहन करने के लिए सामान्यतः निम्नलिखित स्नेहन की आवश्यकता होती है। ऑप्शन है अर्ध ठोस, ठोस, द्रव, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर ऑप्शन ए। इलेक्ट्रॉन वहन करता है 1 यूनिट ऋणावेश, 1 यूनिट धनावेश, 1 यूनिट ऋणावेश, 2 यूनिट धनावेश। सही आंसर ऑप्शन ए 1 यूनिट ऋणावेश। पिंडों को आवेशित करने के लिए जिम्मेदार कारक है। ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन का अंतरण, न्यूट्रॉनों का अंतरण, प्रोटॉनों का अंतरण, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, एक प्रोटॉन ऊपर की ओर धारा का वहन करने वाले एक ऊर्ध्वाधर कंडक्टर की ओर क्षैतिजता गतिमान होता है, यह विक्षेपित होगा। ऑप्शन है नीचे की ओर, बाईं ओर, दाईं ओर, ऊपर की ओर। सही आंसर ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, किसी तत्व के गुणों को प्रदर्शित करता है। ऑप्शन है परमाणु क्रमांक, परमाणु भार, अणुभार, तुल्यांकीय भार। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए परमाणु क्रमांक। अगला क्वेश्चन, किसी तत्व के परमाणु में 10 इलेक्ट्रॉन, 10 प्रोटॉन और 12 न्यूट्रॉन है, उस तत्व का परमाणविक भार कितना है? ऑप्शन है 32, 22, 44, 20। सही आंसर ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, किसी तत्व के परमाणविक सार को किसमें व्यक्त किया गया जाता है? ऑप्शन है ग्राम, मिलीग्राम, किलोग्राम, AMU। सही आंसर ऑप्शन डी AMU। किसी तत्व के परमाणु की दूरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या हो सकती है। ऑप्शन है 8, 32, 18, 2। सही आंसर ऑप्शन ए 8। निम्नलिखित में से 20 न्यूट्रॉन व 18 इलेक्ट्रॉन वाला कण कौन सा है? ऑप्शन है 17 Cl 37, 19 Cl 39, 18 Ar 38, 18 Sr 16 S 36। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 16 यानी 16 S 36। अगला है, संतुलित रासायनिक समीकरण में अभिकारक पक्ष व उत्पाद पक्ष में किसकी संख्या समान होती है? ऑप्शन है मोल, आलू, परमाणु, आयन। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी परमाणु। अगला क्वेश्चन, तत्व परमाणु यौगिक के अणुओं की किसके द्वारा दर्शाया जा सकता है? ऑप्शन है रासायनिक सूत्र द्वारा, इलेक्ट्रॉन की मौजूदगी द्वारा, न्यूट्रॉन की मौजूदगी द्वारा, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित इलेक्ट्रॉन विन्यास किस तत्व को सूचित करता है? ऑप्शन है सोडियम, एल्यूमिनियम, ब्रोमीन, सल्फर। सही answer option number A sodium. अगला क्वेश्चन, तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किया था? ऑप्शन है Lothar Meyer, Newland, Mendeleev, Dobereiner। तो सही आंसर ऑप्शन डी डोबरेराइनर। अगला क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है अणुभार पर, परमाणु भार पर, परमाणु क्रमांक पर और न्यूट्रॉनों पर। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, आवर्त सारणी में सर्वाधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व है? Option iodine, chlorine, oxygen, fluorine. तो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि क्लोरीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो इस पार्ट में इतना ही रहने देते हैं, इसका लास्ट पार्ट हम लोग कल करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।